So good morning friends, welcome to my channel EDWARD'S WING. And आज हम बात करेंगे, हम जनरली जो है सुनते रहते हैं literacy rate, literacy rate, India का literacy rate ये है, J&K का literacy rate ये है, अलग-अलग कंट्रीज़ का अलग-अलग literacy rate है एंड विद इन India जो है अलग-अलग स्टेट्स का अलग-अलग literacy रेट्स है। तो ये literacy rate आखिर किस बेसिस पर काउंट किया जाता है, literate लोग कितने हैं, यानी पढ़े लिखे लोग जो है कितने हैं हमारे देश में या किसी भी एरिया में, यहाँ का भी literacy rate जो है हम कैलकुलेट कर रहे हैं। लेकिन आज हम पढ़ेंगे कि literate वर्ड जो है यानी कितने लोग पढ़े लिखे हैं, वो पढ़े लिखे वर्ड का मतलब क्या है इस literacy rate में। यानी जब हम ये काउंट करने जाते हैं कि कितने लोग पढ़े लिखे हैं तो वो पढ़े लिखे लोग का एक्चुअल मीनिंग क्या होता है, क्या वो कोई एकेडमिक क्वालिफिकेशन है, यानी जैसे हम कहेंगे कि क्या फिफ्थ तक लोग, फिफ्थ तक अगर कोई पढ़ा है तो वो जो है literate है, यानी पढ़ा लिखा है, या कोई टेंथ तक पढ़ा लिखा है वो ही literate है, या फिर कोई ग्रेजुएट है वो literate है। तो आज हम ये जो literate वर्ड है इसकी डेफिनेशन पढ़ेंगे, जिसका इस्तेमाल करके India या किसी भी कंट्री में literacy rate निकाला जाता है। हम पर्टिकुलरली India की बात करेंगे कि India में literacy rate कैसे निकाला जाता है, यानी literate का मतलब जो है India में वो क्या है। तो आइए देखते हैं, शुरुआत करते हैं। सबसे पहले तो literate पढ़ने से पहले हम literacy rate देखते हैं। तो literacy, literacy rate का मतलब होता है number of literate, number of literate people present in a population at a particular time and area, ठीक है। तो जिस भी टाइम में हम जो कैलकुलेशन कर रहे हैं literacy rate में, उस टाइम में कितने पढ़े लिखे लोग उस पॉपुलेशन में मौजूद हैं पर्टिकुलर एरिया की, यानी अगर हम किसी स्टेट का निकाल रहे हैं तो स्टेट में कितने लोग, कितने स्टेट की टोटल पॉपुलेशन में से पढ़े लिखे लोग कितने हैं, और अगर हम India के literacy rate निकाल रहे हैं तो पूरे India की पॉपुलेशन का, ठीक है। तो पर्टिकुलर टाइम और पर्टिकुलर एरिया में कितने literate पीपल मौजूद हैं किसी भी पॉपुलेशन में, उसे हम literacy rate कहते हैं। अब हम देखेंगे कि literate का मतलब क्या होता है, भाई पढ़ा लिखा इंसान होता क्या है। आई होप आप सब पढ़े लिखे ही होंगे एंड आप शायद डाउट में होंगे कि पढ़ा लिखा इंसान कैलकुलेशन क्या होती है literacy rate में। तो दो क्राइटेरिया जो है मेन जो कि literate बनाते हैं एक पर्सन को, वो है फर्स्ट क्राइटेरिया है कि the one who can read और राइट एनी लैंग्वेज विद अंडरस्टैंडिंग, ठीक है।
यानी पहला क्राइटेरिया ये है कि कोई भी इंसान जो कि लिख सकता है, पढ़ सकता है, कोई सी भी लैंग्वेज, ज़रूरी नहीं है आपको अंग्रेजी ही आना जो है ज़रूरी है literate बनने के लिए, या आपको अपनी मातृभाषा हिंदी आना ज़रूरी है। अगर आपको अपनी कोई रीजनल लैंग्वेज भी आपको अच्छे से लिखनी आती है और पढ़नी आती है विद अंडरस्टैंडिंग, देखिए समझना बड़ा ज़रूरी है। ऐसा नहीं है कि आपने एक लैंग्वेज लिख दी उसका मतलब आपको नहीं पता तो आप literate नहीं हो। अगर आप कोई शब्द लिख रहे हैं और आप उसको पढ़ भी पा रहे हैं और उसको समझ भी पा रहे हैं, या तो आप literate कहो जाए कहे जाओगे। कोई ऐसा नहीं है कि आपको कोई पर्टिकुलर लैंग्वेज ही आनी चाहिए तो अब तभी आपको literate माना जाएगा। कोई सी भी लैंग्वेज हो, आपकी रीजनल लैंग्वेज हो, आपकी नेशनल लैंग्वेज हो, आपकी इंटरनेशनल लैंग्वेज हो, even a person born in Malayalam Malayalam family, अगर आप कोई मलयालम फैमिली में uh, कोई भी सा भी बच्चा पैदा होता है और, और सात साल की उम्र तक उसको स्पेनिश भी अगर अच्छे से लिखनी और पढ़नी आती है अपनी मलयालम के मुकाबले, तब भी हम उसको एक literate पर्सन कहेंगे, ठीक है। तो कोई सी भी लैंग्वेज आनी चाहिए, उसको लिखना आना चाहिए, उसको पढ़ना आना चाहिए विद कंप्लीट अंडरस्टैंडिंग। और दूसरा क्राइटेरिया है वो है एज, यानी सात साल से ऊपर या फिर सात साल तक का बच्चा होना चाहिए। यानी सात साल से नीचे के जो बच्चे हैं उनके लिए हम literacy rate काउंट नहीं करते। यानी सात साल से नीचे कोई पढ़ा लिखा है या जिसको पढ़ना आता है, लिखना आता है, आता नहीं भी है, उसको हम काउंट ही नहीं करते, उसको सेंसस से दूर ही रखा जाता है। अगर सेंसस करना है, literacy rate का सेंसस करना है, तो सबसे पहला क्राइटेरिया है कि वो जो भी सभी बच्चा है वो या तो सात साल का होना चाहिए या सात साल से ऊपर का होना चाहिए, ठीक है। तो literacy rate का मतलब यही है कि कोई सा भी बच्चा जो कि सात साल का है या सात साल के ऊपर का है और उसको कोई सी भी लैंग्वेज जो है लिखनी आती है, पढ़नी आती है विद कंप्लीट अंडरस्टैंडिंग, उसे हम literate कहते हैं, ओके। और ये नोट मैंने आपको लास्ट में दिया है कि no minimum academic qualification is required, ठीक है। यानी आप पढ़े लिखे बिल्कुल भी नहीं, आप क्लासेस गए ही नहीं, कभी स्कूल गए ही नहीं, स्टिल आपको अपनी रीजनल लैंग्वेज अगर लिखनी आती है या पढ़नी आती है विद अंडरस्टैंडिंग तो आप literate माने जाओगे। ज़रूरी नहीं है कि आप टेंथ क्लास टेंथ पास होने चाहिए या ट्वेल्थ पास होने चाहिए, ग्रेजुएट होने चाहिए तभी आपको literate माना जाएगा। अगर आप स्कूल कभी भी नहीं गए और अगर आपको फिर भी अपनी कोई रीजनल लैंग्वेज या इवन हिंदी लैंग्वेज भी आपको लिखनी या पढ़नी आती है तो आप literate माने जाओगे। इसके लिए कोई सी भी एकेडमिक क्वालिफिकेशन की ज़रूरत नहीं होती है, ओके। फैक्ट थोड़े पढ़ते हैं literacy rate के।
India का जो literacy rate है लगभग 74.08 जो है एट प्रेजेंट है 74.08 यानी 100 में से चौहत्तर पॉइंट आठ बच्चे जो हैं जम्मू India में वो पढ़े लिखे होते हैं अभी तक 2011 के सेंसस के मुताबिक। जिसमें से अगर आप देखोगे तो अर्बन लोग जो हैं यानी जो शहरों में रहते हैं उनका literacy rate हमेशा से ज़्यादा रहता है, लगभग 83 प्लस परसेंटेज में अर्बन लोग यानी जो शहरी लोग हैं एवरेज में तिरासी लोग जो हैं सौ में से वो पढ़े लिखे होते हैं। और रूरल अगर आप देखें तो बिल्कुल कम रेट होता है एवरेज से नीचे, लगभग 2011 के सेंसस के मुताबिक बात करें तो 68 प्लस परसेंटेज यानी सौ में से सिर्फ 68 परसेंट ही पढ़े लिखे हो पाए गए हैं 2011 के सेंसस के मुकाबले। उसके बाद अगर हम देखें तो स्टेट वाइज देखें तो सबसे हाईएस्ट literacy rate केरला का आपको मिलेगा। केरला का literacy rate इस वक्त ninety sorry seven not seven Kerala का literacy rate आपको ninety three to ninety four percent आपको मिलेगा, यानी सौ में से चौरानवे बच्चे जो हैं वहाँ पढ़े लिखे पाए जाते हैं। और सबसे लोएस्ट जो है वो आपको बिहार का मिलेगा। बिहार का literacy rate लगभग 55 टू 58 परसेंट है, यानी सौ में से सिर्फ पचपन से अट्ठावन बच्चे ही वहाँ पर पढ़े लिखे पाए जाते हैं। तो ये कुछ स्टैटिस्टिक थे जो कि पेपर में आपको काम आएंगे। फैक्चुअल नॉलेज होना भी ज़रूरी है, लेकिन आज हमारा मेन जो मकसद था वो था literate वर्ड का मतलब पता करना कि literate वर्ड क्या होता है। एंड I hope जो है आपके डाउट्स जो है क्लियर होंगे, क्योंकि काफ़ी सारे बच्चे शायद ये सोच रहे हो होंगे कि एकेडमिक क्वालिफिकेशन को जो है तवज्जो दी जाती है, पर ऐसा नहीं है। जैसा कि मैंने बताया, सात साल का बच्चा या सात साल से ऊपर का बच्चा कोई भी लैंग्वेज लिखनी आती है या पढ़नी आती है with understanding, he is literate. तो और अच्छे फैक्चुअल नॉलेज के लिए बने रहिएगा हमारे चैनल EDWARD's WING के साथ। धन्यवाद।